Hello friends, welcome to our YouTube channel. दोस्तों, आज हम Hip Bone के बारे में पढ़ने वाले हैं। Hip Bone बेसिकली तीन अलग-अलग बोन से मिलकर बनी हुई है, जो कि एक है ilium बोन, एक pubis बोन और एक ischium बोन। जो ये तीनों बोन हैं ये एक जगह पर आकर के फ्यूज़ भी होती हैं, इसे हम एसिटाबुलम कहते हैं। एसिटाबुलम। किसी भी बोन को जब हम पढ़ना शुरू करते हैं उसमें सबसे पहला क्वेश्चन आता है कि ये किस साइड की बोन है। जब भी आप कभी वाइवा देंगे तो एग्जामिनर का सबसे फ्रीक्वेंट क्वेश्चन यही होता है कि अगर ये Hip Bone है, आपने आइडेंटिफाई कर लिया है कि ऐसी दिखने वाली जो भी बोन है वो Hip Bone है, तो ये किस साइड की है, तो मतलब उसकी एनाटॉमिकल पोजीशन क्या है, उसे आप कैसे जस्टिफाई करेंगे। तो बोन में जो फीचर होते हैं, फॉर एग्जांपल अभी अगर Hip Bone हमारे पास है तो Hip Bone में ऐसे क्या फीचर्स हैं जो इसकी साइड को, कि ये लेफ्ट की है या राइट की है, उसे डिटरमाइन करते हैं। यहाँ पर हम बहुत अच्छे से देख पा रहे हैं कि जो हमारी ये एसिटाबुलम कैविटी है, इस कैविटी के साथ फीमर का हेड जो है वो आकर के लगता है। ठीक है, जो हमारी फीमर बोन होती है उसका हेड पार्ट यहाँ पर आकर के प्लेस होगा। आप इस एक्सरे में भी देख सकते हैं। ठीक है, ये हेड पार्ट यहाँ पर आकर के प्लेस होता है, तब हम इसे हिप जॉइंट का नाम देते हैं। तो बेसिकली ये जो पार्ट है, एसिटाबुलम का जो पार्ट है, ये बाहर की तरफ रहना चाहिए, तभी हमारी जो थाई बोन है, फीमर बोन है, वो उससे जुड़ पाएगी। अगर हम इसे लिटरली प्लेस करते हैं तो बोन के दूसरे व्यू में, जो इसका इनर व्यू होगा, उसमें हम देख पाएंगे कि यहाँ पर हम देख सकते हैं कि इसमें बाहर की तरफ ये एसिटाबुलम कैविटी रहेगी और अंदर की तरफ ये इलियक फोसा रहने वाला है। ठीक है, मतलब जो ilium बोन है उसका फोसा, ठीक है, जो कि कहाँ पर रहेगा, पेल्विक कैविटी की तरफ, मतलब जहाँ पर हमारा पेल्विस है उसकी तरफ जो पार्ट रहने वाला है वो इलियक फोसा होगा। तो इसको देख करके भी आप समझ सकते हैं कि ये बोन किस साइड में जाकर के प्लेस हो रही है। लेकिन इसमें एक मेजर इशू आता है कि बोन का एंटीरियर पोर्शन कौन सा होगा और पोस्टीरियर पोर्शन कौन सा रहेगा।
एंटीरियर और पोस्टीरियर, सामने से और पीछे से ये कैसे दिखेगी, आपको ये पार्ट तो पता लग जाएंगे कि ये लेटरल में एसिटाबुलम कैविटी है और मीडियल साइड में ये इलियक फोसा आपके पास है, ठीक है। लेकिन इसका एंटीरियर और पोस्टीरियर कैसे पहचानेंगे, तो हमें ये बात ध्यान रखनी है कि ये जो बोन है, तीनों बोन ilium, ischium और pubis, इनकी प्लेसमेंट भी फिक्स है, ठीक है। जैसे हमारी जो ischium bone है, ये ischium bone आपको हमेशा ही पोस्टीरियरली मिलने वाली है, ठीक है। और जो हमारी pubis bone है, ये pubis bone हमें हमेशा एंटीरियरली मिलने वाली है, ठीक है। तो इनको पहचान कैसे करेंगे या इनकी पहचान कैसे करेंगे कि इसमें जो pubis bone है वो ischium bone के कंपैरेटिवली ज़्यादा थिन होती है। तो आप दोनों को देख करके अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इसमें जो ये पार्ट है ये ज़्यादा थिन रहेगा और जो हमारा ischium का पार्ट है वो थिक रहेगा। ऐसा इसलिए भी होता है क्योंकि हमारी जो ischium bone है उसमें इस पार्ट पर इस्चियल ट्यूब्रोसिटी लगी हुई है, ठीक है। ट्यूबर, ट्यूबर मतलब वहाँ पर बहुत मोटा कोई पार्ट वहाँ पर प्लेस्ड है, ठीक है, उभार है एक, और उसे हम ट्यूब्रोसिटी कहते हैं। तो ये पार्ट रहेगा पोस्टीरियर साइड में और pubis रहेगी एंटीरियर साइड में। तो इसे अगर हम सामने की तरफ रखते हैं इस जगह को, तब हम उसे उसकी सही पोजीशन पर ले जाएंगे। हाँ, अपर एंड और लोअर एंड के बारे में लगभग हम देखते ही आइडिया लगा सकते हैं कि इसमें जो ilium bone है वो ऊपर की ओर ही रहेगी हमेशा, ये उसका अपर एंड रहेगा, ठीक है। और जो ischium और pubis हैं वो नीचे की तरफ रहने वाले हैं। जो हमारी ये ilium bone है, ये पोर्शन है, ये पार्ट रहेगा अपर साइड में, ये इसका अपर एंड होगा। और जो दूसरी हमारी बोन है ये, ये इसका लोअर एंड होगा। ओके, इस तरीके से हम जो हमारी hip bone है उसका साइड डिटरमाइन कर सकते हैं, उसकी एनाटॉमिकल पोजीशन को डिटरमाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो इसमें हम जिन पोर्शंस को जोड़ेंगे कि एसिटाबुलम लाइज लेटरली, एसिटाबुलम जो है वो बाहर की तरफ आपको रखना है। इसमें इलियक फोसा जो रहेगा वो पेल्विक कैविटी की तरफ रहेगा, टुवर्ड्स pelvis.
और जो अपर एंड है, अपर एंड में आपको क्या मिलने वाला है? अपर एंड में इलियक क्रेस्ट, ilium bone का अपर पोर्शन आपको मिलेगा। एंटीरियरली कौन विजिबल होगा? एंटीरियरली जो पार्ट रहता है वो रहेगा pubis, और पोस्टीरियरली जो पार्ट रहेगा वो रहेगा ischium. ठीक है, तो ये हमने यहाँ पे देख भी लिया कि ये जो पोर्शन है, ये ग्रीन पोर्शन जो है ये ischium के लिए है, एंटीरियरली pubis रहेगा और इलियक क्रेस्ट हो जाएगी जो कि अपर एंड में है, और एंटीरियर साइड में ये सब चीज़ें। इसके बाद हम प्रॉपरली ilium bone के बारे में बात करते हैं कि ilium bone के क्या-क्या स्पेसिफिकेशंस हो सकते हैं। जो ilium bone हमारे पास है, इसमें सबसे ऊपर की तरफ जब आप देखेंगे तो एक थिक क्रेस्ट आपको दिखाई देती है, मतलब एक मोटा और चपटा भाग आपको दिखाई देता है, इसे हम इलियक क्रेस्ट कहते हैं। ठीक है, इलियक क्रेस्ट। ये जो इलियक क्रेस्ट है, क्योंकि ये चपटा है इसलिए ये दो अलग-अलग पार्ट में आपको दिखेगा, या कह सकते हैं कि इसके दो अलग-अलग लिप्स आपको विजिबल होते हैं। इसमें एक पार्ट जो ये रहेगा इसे आप आउटर लिप कहते हैं, outer lip of iliac crest, outer lip of iliac crest. और जो ये पोर्शन रहेगा जो अंदर की तरफ है, pelvis की तरफ, inner lip of iliac crest. उसके बाद हम हर एक बोन के अंदर हमेशा पढ़ते आए हैं कि कितने सरफेस होते हैं और कितने बॉर्डर होते हैं। ठीक है, तो जो ये हमारे ilium bone है, अभी हम सिर्फ ilium bone की बात कर रहे हैं, जो हमारी ilium bone है इसमें हमें एक बॉर्डर जो है वो आगे की तरफ दिखता है। मैंने आगे ही क्यों कहा, क्योंकि इसमें यहाँ पर pubis बोन हमारे पास है, ये pubis है तो ये इसका एंटीरियर पोर्शन हो जाएगा। इसलिए मैं इस बॉर्डर का जो नाम रखने वाला हूँ अभी, इसको हम कहेंगे एंटीरियर बॉर्डर।
एंटीरियर बॉर्डर। और जो ischium बोन की तरफ ये पोर्शन है, क्योंकि ये सारा पार्ट तो किसका है, ilium बोन का ही है, इसलिए ये ilium का क्या रहेगा, पोस्टीरियर बॉर्डर, पोस्टीरियर बॉर्डर, ठीक है। और इसमें एक बॉर्डर आपको एक्स्ट्रा मिलेगा, अंदर की तरफ मिलेगा, वो बॉर्डर रहेगा आपका मीडियल बॉर्डर, मीडियल बॉर्डर। मैं आपको अभी दिखा देता हूँ, ये देखिए यहाँ क्या ये जो है ये इसका लेटरल व्यू है या बाहर की तरफ से ऐसा दिखता है, और जो हमारा मीडियल व्यू है ये, ठीक है। तो यहाँ पर एक आपने बता दिया कि साहब ये है इंटीरियर, ये है पोस्टीरियर, और ये जो बॉर्डर है इसे आप क्या कहते हैं, मीडियल बॉर्डर, ठीक है, मीडियल बॉर्डर। ये जो मीडियल बॉर्डर है स्पेसिफिकली दो बोन्स के बीच में आपको दिखेगा। ये दो बोन्स हैं, ये एक हमारी ischium बोन है और एक हमारी pubis बोन है। इसलिए जब बोन को आप फील करेंगे तो यहाँ पर आपको एक बड़ा उभार दिखाई देता है। ये जो उभार है इसे हम क्या कहते हैं, इलियोप्यूबिक एमिनेंस, इलियोप्यूबिक एमिनेंस। क्या अब हम बोन के सरफेस की बात करते हैं, ठीक है। बोन में हमारे पास जो सरफेस हैं वो तीन सरफेस हैं। बॉर्डर कितने हुए, तीन, और सरफेस कितने हुए, तीन, ठीक है। तो जो तीन सरफेस हमारे पास हैं, एक इसमें बाहर की तरफ सरफेस रहता है जो कि कहलाएगा ग्लूटियल सरफेस, ग्लूटियल सरफेस, ठीक है। ये जो पोर्शन हमारे पास है इसे हम कहेंगे ग्लूटियल, ठीक है। जो हिप रीजन आएगा, जो बाहर से हमें विजिबल होता है कि ये हिप्स हैं, वो वहाँ पर जो मसल अटैच है वो सारी की सारी इस एरिया में होती है, इसलिए इसे ग्लूटियल सरफेस कहते हैं। इसके जो अंदर की तरफ सरफेस है उसे हम इलियक फोसा भी कहते हैं, ठीक है। इलियक फोसा या इलियक सरफेस भी बोल सकते हैं हम। लेकिन ये जो सरफेस है ये सरफेस इस मीडियल बॉर्डर से बाउंडेड है। ये हमें कहाँ से कहाँ तक मिलेगा, ये हमें सिर्फ मिलेगा हमारे एंटीरियर बॉर्डर के बीच में और मीडियल बॉर्डर के बीच में।
ठीक है, इतना जो ये है इसे हम क्या कहते हैं, इलियक सरफेस। इसके अलावा जो दूसरा सरफेस है यहाँ पर आपको विजिबल है, इसे हम क्या कहते हैं, sacro pelvic surface, sacropelvic surface. Okay, तो तीन हमने बॉर्डर देखे, एंटीरियर बॉर्डर, पोस्टीरियर बॉर्डर और मीडियल बॉर्डर, और तीन ही हमने सरफेस देखे, ग्लूटियल सरफेस, इलियक सब फोसा या इलियक सरफेस, और तीसरा है हमारा सैक्रोपेल्विक सरफेस। अब हम बोन के दूसरे स्पेसिफिकेशंस की बात करते हैं। कुछ ऐसे स्पेसिफिक पॉइंट्स हैं जो कि इम्पॉर्टेंट लैंडमार्क के जैसे बिहेव करते हैं, तो वो कौन है? इसमें सबसे पहले हमारे पास आता है एंटीरियर सुपीरियर इलियक स्पाइन। देखिए, जब आप pubis बोन को यहाँ पर देख रहे हैं, ये हमारे पास pubis बोन है, तो इसका ये पोर्शन जो रहेगा वो एंटीरियर रहने वाला है, ठीक है। और इसमें जो सबसे ऊपर की तरफ, सबसे ऊपर की तरफ एक स्पाइन, एक नुकीला पार्ट आपको दिखे, ठीक है, जो कि बाहर की तरफ प्रोजेक्टेड होगा, तब हम उसे क्या कहेंगे, एंटीरियर सुपीरियर इलियक स्पाइन। बहुत इंपॉर्टेंट लैंडमार्क है, लिविंग बॉडी में भी आप इसे फील कर सकते हैं, कैडेवरिक डिसेक्शन में भी बहुत हेल्पफुल रहने वाला है, ठीक है। और इसी तरीके से जब आप नीचे देखोगे, इसी के ठीक नीचे, इसी कोर्स पे नीचे की तरफ एक और प्रोजेक्शन, नुकीली प्रोजेक्शन आपको दिखेगी, स्पाइन के जैसा दिखेगा, वो है anterior inferior iliac spine, anterior inferior iliac spine, ठीक है। इसके बाद जब हम इलियक क्रेस्ट को देखते हैं, इलियक क्रेस्ट में हमने देखा कि यहाँ पर दो लिप हमारे पास हैं, ठीक है। इसके साथ साथ यहाँ पर आपको इलियक ट्यूब्रोसिटी भी दिखाई देती है, ठीक है। एक बड़ा उभार आपको दिखाई देगा, उसे हम कहते हैं इलियक ट्यूब्रोसिटी, ठीक है। ट्यूबर, ट्यूबर मीन्स जो उभार है, ठीक है, इलियक ट्यूब्रोसिटी। फिर इसमें जो ये तीसरा सरफेस हमारे पास है, ठीक है, ये जो सरफेस है सैक्रोपेल्विक सरफेस, इसमें आपको तीन अलग-अलग चीजें देखने को मिलती हैं।
इसमें एक पार्ट होता है वो जो पर्टिकुलरली आर्टिकुलेट करता है या जॉइंट बनाता है किसके साथ, सैक्रम बोन के साथ, ठीक है। तो जो सैक्रोइलियक जॉइंट बनाएगा वो आर्टिकुलेटिंग पार्ट रहेगा इसके लिए जो यहाँ पर होता है। और जो दूसरा पार्ट है ये नॉन आर्टिकुलेटिंग सरफेस है, नॉन आर्टिकुलेटिंग सरफेस। और इसमें एक तीसरा पोर्शन भी होता है इसी सरफेस के अंदर। एक जो तीसरा पोर्शन है वो है पेल्विक सरफेस, पेल्विक सरफेस जो कि मेन हमारे पेल्विस को बनाने में हेल्प करता है। तो आज हमने जो जाना है वो क्या है कि Hip Bone हमारी तीन बोन से मिलके बनी हुई है, एक ilium, एक ischium और एक pubis बोन। जो pubis बोन होती है वो एंटीरियरली लाई करती है और जो ischium बोन है वो पोस्टीरियरली लाई करती है, जबकि ilium बोन अपर एंड में लाई करेगी और ये सबसे बड़ा पार्ट होता है, ठीक है। तीनों बोन जिस जगह पर फ्यूज होती हैं उसे हम एसिटाबुलम कैविटी कहते हैं और इस एसिटाबुलम कैविटी को हमने प्लेस किया है लेटरली क्योंकि ये आर्टिकुलेट करेगी फीमर बोन के साथ, ओके। और उसके बाद हमने कुछ स्पेसिफिकेशंस देखी जिसमें था कि हमारी ilium बोन में हमें ऊपर की तरफ ये इलियक क्रेस्ट मिलती है जिसके दो अलग-अलग लिप हैं, मतलब दो अलग-अलग बॉर्डर्स आपको मिलेंगे और इसमें रहेंगे तीन बॉर्डर हमारे पास, तीन सरफेस। तीन जो बॉर्डर हैं वो एक एंटीरियर बॉर्डर है, एक पोस्टीरियर बॉर्डर है और एक मीडियल बॉर्डर है जो कि अंदर की तरफ से आपको विजिबल होगा, ठीक है। इसमें तीन जो सरफेस हमारे पास हैं ये सरफेस रहेंगे ग्लूटियल सरफेस जो कि बाहर की तरफ दिखाई देगा, दूसरा होगा इलियक फोसा और तीसरा रहेगा सैक्रोपेल्विक सरफेस। फिर कुछ स्पेसिफिक पॉइंट्स थे जैसे एंटीरियर सुपीरियर इलियक स्पाइन, ऐसे ही एंटीरियर इंफीरियर इलियक स्पाइन और इलियक ट्यूबरोसिटी, ठीक है, जो कि इलियक क्रेस्ट पर हमें दिखी थी क्योंकि यहाँ पर सबसे बड़ा उभार जो दिख रहा है ये, ये क्या है, इलियक ट्यूबरोसिटी, ठीक है।
फिर हमने सेक्रोपेल्विक सरफेस को तीन अलग अलग पार्ट में डिवाइड किया, जो कि non articulating part, articulating part और तीसरा जो है वो पेल्विक पार्ट है या पेल्विक सरफेस है। एक जो मीडियल बॉर्डर है ये ilium से pubis की ओर है और इसे हम इलियोप्यूबिक एमिनेंस कहते हैं। एक और स्पेसिफिक पॉइंट है, जैसे आपने एंटीरियर बॉर्डर पर दो नुकीले पार्ट देखे हैं, एक एंटीरियर सुपीरियर इलियक स्पाइन और दूसरा एंटीरियर इंफीरियर इलियक स्पाइन। ठीक है, इसके अलावा पोस्टीरियर बॉर्डर पर भी आपको तीन अलग अलग पार्ट मिलेंगे, दो अलग अलग पार्ट मिलते हैं, एक पोस्टीरियर सुपीरियर इलियक स्पाइन और दूसरा है पोस्टीरियर इंफीरियर इलियक स्पाइन। क्या और ये पोस्टीरियर बॉर्डर जब नीचे कंटिन्यू करता है तो यहाँ पर आपको एक बहुत बड़ा नॉच मिलता है, बहुत बड़ा गड्ढे जैसा कर्व मिलता है, उसे हम कहते हैं greater sciatic notch, greater sciatic notch. जब हम ischium के बारे में बात करेंगे तब हम लेसर शियाटिक नॉच के बारे में भी जानने वाले हैं। तो आज के लिए इतना ही, जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट video में। Thank you so much and keep watching.